बाबा साहब अम्बेडकर की अगर भगवान बुद्ध और उनका धम्म अगर आप पढ़ेंगे, the Buddha and his dhamma, तो उसमें कोलियों का और साक्यों का एक युद्ध की स्थिति दिखाई जाती है, मगर दोनों के पास ही सेना नहीं है। वो जितने भी खेतीय लोग हैं, खेतियों को बाद में क्षेत्रीय बोला जाता है, क्योंकि क्षेत्र और क्षेत्र एक ही बात है। खेत को ही बाद में क्षेत्र, क्योंकि छह पाली भाषा में नहीं होता, खेत होता है। इसलिए जितने भी खेतीय लोग थे वो सबको कंपलसरी था कि अगर कोई आपातकाल आता है तो वो सारे के सारे सैनिक में बदल जाएंगे। और 21 साल या 20 साल से एक निश्चित उम्र थी, उसके बाद में हर खेतीय को लड़ाई के लिए जाना जरूरी है अगर कहीं लड़ाई की घोषणा होती है तो। यानी ये बात मैं इसलिए आपको बोल रहा हूँ कि सामाजिक परिदृश्य में भारत के अंदर कहीं सेनाएं नहीं होती थीं। अगर कोई आफत आती थी तो वो सेनाएं आपस में, यानी वही लोग जो खेतीय लोग थे वही खेतीय लोग लड़ने के लिए जाते थे। हालांकि ऐसी कोई बड़ी लड़ाइयाँ होती नहीं थी, कोई छोटी मोटी, क्योंकि यहाँ धन धान्य खाना पीना बहुत बढ़िया था, फिर भी वाद विवाद होते रहते थे। जैसे कोलियों और साक्यों में जो रोहिंगी रिवर थी उसमें पानी के लिए वाद विवाद हुआ। बाबा साहब अम्बेडकर ने सामाजिक सुरक्षा के लिए वॉलंटियर्स बनाए, उनका नाम समता सैनिक दिया, समता सैनिक दल बनाया। बाद में वो दल के बहुत सारे टुकड़े हो गए और उस दल की मान्यता खत्म हो गई। ऐसे ही भारत के अंदर सामाजिक सुरक्षा के लिए सामाजिक लोगों ने बहुत सारी सेनाएं, ब्रिगेड, वॉलंटियर, पैंथर, टाइगर, सेना, आर्मी, मिलिट्री, बहुत सारे नामों से ये सारी सारी फोर्सों के, या वॉलंटियर फोर्स हैं, बहुजन वॉलंटियर फोर्स या समता वॉलंटियर फोर्स, बहुत सारे नामों से जगह जगह कुछ कास्ट बेस्ड हैं और कुछ धर्म पर आधारित हैं, धर्म पर आधारित हैं और कुछ सामाजिक रूप से हैं, कुछ सामाजिक क्षेत्रों की हैं। ये सभी लोगों ने जो ये सामाजिक वॉलंटियर्स बनाए हैं ये सुरक्षा के लिए बनाए हुए हैं। मगर अफसोस इस बात का है कि जितने भी ये सेनाएं, जितनी आर्मी, जितनी ये वॉलंटियर्स फोर्स या दल या बल या टाइगर या पैंथर या ब्रिगेड या आर्मी या शक्ति दल या महाशक्ति दल, जो भी ये बने हैं, अगर आप ध्यान से आकलन करेंगे तो ये सारे के सारे ही भाषणबाज हैं, लफ्फाज हैं। इनका ना ही तो कोई सेंट्रल ऑफिस है, ना ही कोई इनका स्टेट का ऑफिस है, ना ही ये एक साथ हैं। सबसे बड़े अफसोस की बात है कि ये समाज के लिए काम करते हैं, बाबा साहब के पैटर्न पर काम करते हैं, बाबा साहब को आइडल मानते हैं, बाबा साहब ने कहा है संगठित रहो, और ये विखंडित हैं सारे सारे। ये सब अपना अपना काम करते हैं, किसी की ना ही तो कहीं कोई ट्रेनिंग होती है, यानी कि जैसे परेड होगी या वो ग्राउंड में इकट्ठे होकर रिहर्सल करेंगे या वो कुछ अच्छा सीखेंगे। सारे के सारे जितने भी हैं स्वयंभू लीडर्स, वो सब नेतागिरी करते हैं, सब राजनीति पे बोलते हैं, यानी राजनीति पे बोलते हैं और नाम लेते हैं वॉलंटियर फोर्स का, समता सैनिक का, या शक्ति दल का, या पैंथर का, या टाइगर का, या आर्मी का, या सेना का, या ब्रिगेड का, या फोर्स का। नाम लेंगे दल बल का, और करेंगे सारी बात राजनीति की। तो उनमें डिफरेंस करना बड़ा मुश्किल है कि एक नाम लेके, नाम ले रहे हैं वॉलंटियर का, नाम ले रहे हैं सोशल सिक्योरिटी का, सुरक्षा परिषद का, परिषद की सुरक्षा करेंगे, समाज की सुरक्षा करेंगे, और काम कर रहे हैं राजनीति का। सबका भाषण एक होता है, सब गवर्नमेंट के अगेंस्ट में राजनीति करके बात करते हैं, तो उद्देश्य उनका स्पष्ट समझ में नहीं आता। आपने नाम कुछ और लिया, बता कुछ और दिया, कर कुछ और रहे, तो उद्देश्य तो आपको कहीं मिलने वाला है नहीं। लोग इस बात को समझ नहीं पाते कि ये जो दल बना है इसके उद्देश्य क्या है, वो कभी अपने उद्देश्य बताते भी नहीं है। इनफैक्ट उनके पास में उद्देश्यों की कोई लिखित कॉपी है भी नहीं, ना ही उनके कोई कॉन्स्टिट्यूशन है, ना ही संविधान है, और कोई किसी के पास संविधान है भी तो वो संविधान पे कायम भी नहीं है। सबका पैटर्न लगभग एक सा है, समाज से कुछ पैसा लेना है, कहीं कोई वर्दी वर्दी बनवा लेते हैं, कहीं कुछ है, मगर उनका कोई एनुअल या वीकली या डेली कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम नहीं है, कभी नहीं। क्योंकि बाबा साहब के समय में जो समता सैनिक दल रहा था वो बड़ा सुसज्जित और बहुत अच्छा होता था, उनके डंडे बंडे, उनकी प्रैक्टिस बहुत बढ़िया होती थी और वो राजनीति के पचड़े में नहीं पड़ते थे, ना ही वो किसी, उनका काम होता था समाज में अगर कोई दिक्कत आती है तो समाज को सुरक्षा की गारंटी देना। अभी दिक्कत ये आ रही है कि समाज में सुरक्षा की गारंटी देने के नाम पे एक तो इन्होंने बहुत सारे दल बना लिए हैं जिनको 14 अप्रैल 2020 तक हर हालत में एक होना है। अगर वो एक नहीं होते हैं तो जाहिर सी बात है कि सबके अलग अलग उद्देश्य हैं और वो 10,000 साल तक भी अपने उद्देश्य में कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि एक तो वो लिमिटेड कास्ट के लोग हैं और लिमिटेड कास्ट के लोग बड़ी फोर्स नहीं बन सकते जब तक वो सबके सब समण समाज नहीं बनेंगे, जब तक वो पावर नहीं बन सकते। अगर ये सब अलग अलग ये दल बल जितने भी हैं अगर वो एक नहीं आते हैं तो वो समाज को मूर्ख बनाने का काम कर रहे हैं। किसी भी हालत में कोई भी लीडर उनका ये प्रूव नहीं कर सकता कि वो उद्देश्य की सफलता प्राप्त कर सकता है। बहुत ज़्यादा वो कहते हैं कि हम ज़्यादा बड़ा काम कर रहे हैं, हमारा काम ज़्यादा बड़ा है। उनका कितना ही बड़ा काम है, अगर कोई शेड्यूल कास्ट है तो उसका 15% से ज़्यादा नहीं है, कोई अगर शेड्यूल ट्राइब है तो उसका 7% से ज़्यादा नहीं है, कोई अगर बैकवर्ड है तो बैकवर्ड होके बहुत सारे फ्रैक्शन हो रहे हैं, उसमें वो कास्ट बेस से ज़्यादा आगे गया नहीं है। तो आपको रूल करने के लिए, जानने के लिए इन सबको इकट्ठा करके एक फोर्स बनानी है ताकि आपकी सामाजिक सुरक्षा हो सके। इसलिए आपको क्या करना है, आपको करना यह है कि कोई दल बल, आर्मी, सेना, वॉलंटियर, पैंथर, टाइगर, कोई शक्ति दल, कोई समता सैनिक दल, कोई बहुजन दल, कोई बहुजन वॉलंटियर, अगर कोई आपसे इस तरह का कहता है कि मैं सामाजिक सुरक्षा दूंगा, तो आप उनसे सबसे पहले ये कहिए कि भाई सबसे पहले आप अपनी सुरक्षा कीजिए, आप सब एक हो जाइए।
आप सबको एक होने की जरूरत है। जैसे ही आप एक हो जाएंगे, एक वॉइस जाएगी, एक आवाज़ जाएगी कि ये सारे वॉलंटियर फोर्स एक हैं, इनका एक सिस्टम हो चुका है, ये एक सेंट्रलाइज सिस्टम में काम कर रहे हैं, तो फिर अपने आप ही लोगों की हिम्मत ही नहीं होगी कि वो आपके लोगों के साथ में कोई एट्रोसिटीज़ कर सकें, कोई ऐसी काम कर सकें जिससे उत्पीड़न हो या कोई मार पिटाई या कहीं कोई बलात्कार या कहीं कोई अत्याचार होगा ही नहीं, क्योंकि सब आप बिखरे हुए हो, सब आप अलग अलग हो। एक जगह एट्रोसिटीज़ होती है, आप 5 लोग वहाँ अलग अलग जाते हो, तो सामने वाले को पता है कि आप बिखरे हुए हो। जब आप सामने वाले को ये पता है कि आप बिखरे हुए हो तो आपकी सुनेगा कौन? आपकी सुरक्षा फिर नाम की सुरक्षा है। आपको थोड़ा तो सोचना चाहिए कि एट्रोसिटीज अगर होती है वहाँ पे 5 जगह अगर प्रदर्शन करते हैं अलग अलग करके, तो सामने दुनिया में क्या मैसेज जाता है, आप क्या कर रहे हो, आपको क्या करना चाहिए। इसमें भी नेतागिरी है, वॉलंटियर फोर्स में भी। आपको बाबा साहब से ये बात समझ में नहीं आई कि बाबा साहब का उद्देश्य क्या था, बाबा साहब ने संगठित होने के लिए क्यों कहा, आपको समझ में नहीं आता कि संगठन क्या होता है क्या नहीं होता है। बराए मेहरबानी आप अपने इन सभी दल बल नेता शक्ति टाइगर पैंथर को, वॉलंटियर फोर्स को, जितने भी आपने जातिगत बनाई हुई हैं जो सवर्ण समाज की हैं, उनको 14 अप्रैल 2020 तक बिना शर्त के एक कीजिए। आप अंबेडकर भवन से उसकी घोषणा कीजिए, मुंबई से कीजिए, दिल्ली से कीजिए, पार्लियामेंट पे आके कीजिए, वरना लोगों का आप पे यकीन नहीं रहेगा, विश्वास नहीं रहेगा, लोग आपको मदद नहीं करेंगे। आप नाम कुछ और लेते हैं, कर कुछ और रहे हैं, लोगों को सब समझ में आता है। आप इसको ध्यान दीजिए, इससे पहले कि हमारा नुकसान और ज़्यादा हो जाए। आप 14 अप्रैल 2020 तक सब इकट्ठे हो जाइए। धन्यवाद।